नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Pranjali आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि विटामिन मिनरल्स हमारे शरीर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं और इनकी कमी हमारे शरीर में कभी-कभी बहुत ज़्यादा घातक बीमारियां भी कॉज कर सकती हैं। लेकिन दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगी आठ ऐसे विटामिन्स और मिनरल्स के बारे में जिनकी कमी हमारे शरीर में सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। और इसके प्रैक्टिकल एविडेंस की अगर मैं बात करूं तो मेरे क्लिनिक पेशेंट्स या ऑनलाइन पेशेंट्स में जो और इवन ओवरऑल भी जो इंडिया में रिसर्च हुए हैं उनसे पता चला है कि ये आठ ऐसे विटामिन और मिनरल्स हैं जिनकी कमी हम लोगों में सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी ऐसे कौन से विटामिन्स और मिनरल्स हैं जिनकी डेफिशिएंसी और उनसे की कमी से मिलने वाले कौन-कौन से ऐसे लक्षण हैं जिसको आप पहचान के समझ सकते हैं कि आपके शरीर में इन विटामिन्स और मिनरल्स की डेफिशिएंसी हो रही है। तो ये वीडियो दोस्तों आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, आप इसको अंत तक ज़रूर देखें और मेरे साथ बने रहें दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, हमारा शरीर मैक्रोन्यूट्रिएंट्स और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स से मिलके बना हुआ है। ये चीज़ मैंने अपने अपने कई वीडियोस में आप लोग को बताई है। मैक्रोन्यूट्रिएंट जो हमारे शरीर में ज़्यादा मात्रा में चाहिए होते हैं, जैसे कि प्रोटीन, कार्ब्स, फैट, ये मैक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं। माइक्रो न्यूट्रिएंट्स उन्हें बोलते हैं जो हमें बहुत कम मात्रा में चाहिए होते हैं, लेकिन वो हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा इसेंशियल होते हैं। तो ये न्यूट्रिएंट में मिनरल्स आते हैं, विटामिन्स आते हैं और बहुत से ऐसे विटामिन्स हैं जो हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हमारे नर्वस सिस्टम के लिए, हमारे बोन के लिए, हमारे ब्रेन डेवलपमेंट के लिए, तमाम चीज़ों के लिए ये विटामिन्स और मिनरल्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। और अगर इनकी कमी हमारे शरीर में होने लग गई और बहुत लंबे समय तक अगर बनी रह गई तो ये हमारे शरीर में कभी-कभी बहुत घातक बीमारियां कॉज कर देते हैं। तो आठ जो मैंने बोले कि विटामिन्स और मिनरल के बारे में बताऊंगी जो सबसे ज़्यादा कॉमन देखने को मिलते हैं विटामिन्स और मिनरल्स की डेफिशिएंसी, उनमें मैं सबसे पहले विटामिन्स के बारे में बात करती हूँ। चार ऐसे विटामिन जो सबसे ज़्यादा कॉमन देखने को मिलते हैं, एक है विटामिन डी। आप सबने सुना होगा, मेरे बहुत सारे वीडियोस में इसके बारे में सुना होगा। विटामिन डी की डेफिशिएंसी लगभग आप समझ लें हर दो में से एक इंसान को देखने को मिली जाती है। आ, साथ में विटामिन बी ट्वेल्व बहुत ही ज़्यादा कॉमन मिलने वाली डेफिशिएंसी है। बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी आए दिन देखने को मिलती है लोगों में। बी नाइन दोस्तों फोलेट जो होता है वो भी बहुत ज़्यादा डिफिशिएंट देखा जाता है लोगों के अंदर। एंड फोर है विटामिन सी, ये भी एक बहुत ही ज़्यादा, और आज आजकल आपने देखा होगा लोगों को बहुत ज़्यादा विटामिन सी रिकमेंड किया गया है क्योंकि इससे हमारे शरीर की बहुत बार इम्यूनिटी इफेक्ट होने लग जाती। तो चार ये ऐसे विटामिन्स हैं जिनकी डेफिशिएंसी से आपके शरीर में, जिनकी डेफिशिएंसी आपके शरीर में सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। अब बात करते हैं हम मिनरल्स के बारे में, उसके बाद मैं आपको लक्षण बताऊंगी कि कैसे कैसे लक्षण आपको देखने को मिलेंगे तो आप समझ सकते हैं कि आपके शरीर में किस विटामिन या मिनरल की डेफिशिएंसी हो रही है। बात करते हैं मिनरल्स के बारे में। मिनरल्स में सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे ज़्यादा देखने को डेफिशिएंसी जो मिलती है वो है कैल्शियम की।
कैल्शियम डेफिशिएंसी मुझे लगता है ऑलमोस्ट सभी ने कभी ना कभी इस फेज़ को झेला है कि कैल्शियम डेफिशिएंसी उनके अंदर आई है। नेक्स्ट है आयरन। आयरन भी आप लोगों ने देखा होगा, मैक्सिमम लोगों में स्पेशली महिलाओं में आयरन डेफिशिएंसी बहुत ही ज़्यादा कॉमन देखने को मिलती है। इसके साथ साथ दोस्तों पोटेशियम, ये भी एक बहुत ज़्यादा डेफिशिएंट देखा गया है कि आ, बहुत सारे लोगों में पोटेशियम डेफिशिएंसी भी देखी गई। एंड फोर्थ जो मिनरल है वो है मैग्नीशियम। मैग्नीशियम की भी डेफिशिएंसी बहुत ज़्यादा कॉमन देखने को मिलती है। तो चार ये ऐसे मिनरल्स हैं जिनकी डेफिशिएंसी आए दिन लोगों में देखने को मिलती है। आप सबसे पहले बात करते हैं विटामिन डी की। विटामिन डी की डेफिशिएंसी से दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा लिथार्जी फील होगा, आप बहुत ज़्यादा कमज़ोर महसूस करेंगे, बोन में आपकी यानी कि हड्डियों में आपको दर्द लगेगा, कमज़ोरी महसूस होगी, मसल्स में पेन लग सकता है। क्योंकि दोस्तों विटामिन डी जो होता है वो हमारे शरीर में कैल्शियम एब्जॉर्प्शन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो अगर शरीर में विटामिन डी की डेफिशिएंसी है तो चाहे जितना अच्छा कैल्शियम सप्लीमेंट आप शरीर को दे रहे होंगे, बॉडी उसको एब्जॉर्ब ही नहीं करेगी, जिसके फलस्वरूप धीरे धीरे आपकी हड्डियाँ कमज़ोर होने लग जाएंगी, अंदर से खोखली और ब्रिटल होने लगेगी और आपको इस तरह के लक्षण यानी कि बोन पेन, जॉइंट्स में पेन, कमज़ोरी, थकान, मसल्स पेन, फटीग, ये सारे सिम्टम्स आपने आपको देखने को मिल सकते हैं। नेक्स्ट जो था विटामिन बी ट्वेल्व। दोस्तों मोस्ट कॉमन बी ट्वेल्व जो विटामिन है वो बी ट्वेल्व डेफिशिएंसी है, आए दिन लोगों में देखने को मिलती है, चाहे वो महिलाएं हों या पुरुष हों, जिनका डाइजेशन गड़बड़ रहता है उनमें बी ट्वेल्व डेफिशिएंसी देखने को मिलती है। आ, जिन लोगों में बहुत ज़्यादा हीमोग्लोबिन पुअर रहता है उनमें बी ट्वेल्व डेफिशिएंसी देखने को मिलती है, जिसके फलस्वरूप आपको बहुत ज़्यादा कमज़ोरी लगेगी, थकान लगेगी, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ लगेगी, मतलब आप सांस लेंगे आपको सांस सही से नहीं आएगी, चक्कर आ सकता है, हाथ पैर में आपको पीलापन सा दिख सकता है, आंखों में पीलापन दिख सकता है, क्योंकि आपको एनीमिया हो रहा है, खून की कमी हो रही है, जिसके फलस्वरूप आपको ये लक्षण देखने को मिल सकते हैं। जो ज़बान है आपकी, जो टंग है वो स्वेलन देखने को मिल सकती है और एक्सेसिव फटीगनेस यानी कि कमज़ोरी महसूस हो रही है। तो अगर ये लक्षण भी आपको मिल रहे हैं तो एक बार अपना बी ट्वेल्व चेकअप ज़रूर कराएं, हो सकता है आपकी शरीर जो है बी ट्वेल्व डेफिशिएंट हो रहा हो। थर्ड था बी नाइन, फोलेट जो है वो भी एक सॉर्ट ऑफ बहुत ज़्यादा कम ज़्यादा देखने को मिलता है और आयरन डेफिशिएंसी में भी फोलेट बहुत ज़्यादा लो होने लगता है। इसमें भी आपको कमज़ोरी बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी, हाथ पैर में आपको जो है पीलापन देखने को मिलेगा, पैल्पिटेशन मिल सकता है आपको, हार्ट पैल्पिटेशन, आपको बहुत ज़्यादा हार्ट पैल्पिटेट कर रहा हो, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ मिल सकती है, आँखों के नीचे आपको कालापन लग सकता है, आँखें पीली दिख सकती हैं। इस तरह के लक्षण आपको दिखे तो आप ज़रूर अपना विटामिन बी नाइन का चेकअप ज़रूर कराएँ। फोर्थ है विटामिन सी। आप सभी जानते हैं विटामिन सी, और आजकल बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व किया गया था कि विटामिन सी को शरीर में ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में लें ताकि आपका इम्यून सिस्टम अच्छा रहे, आपके जो शरीर में वीकनेस है वो काफ़ी हद तक रिकवर रहे, आपको कोई गम्स रिलेटेड यानी कि मसूढ़ों से रिलेटेड या संबंधित बीमारियां ना हो, क्योंकि जो है जिंजिवाइटिस होने लगता है, जो गम्स हैं उससे ब्लीडिंग होने लगती, पस फॉर्मेशन होने लगता है अगर शरीर में विटामिन सी की बहुत लंबे समय से कमी रही है तो। नेक्स्ट बात करते हैं हम इन मिनरल्स में। मिनरल्स में दोस्तों जो कैल्शियम है सबसे ज़्यादा कॉमन देखने को मिलता है और उसमें जो लक्षण है सेम जैसे विटामिन डी में आपको इशू देखने को मिल रहा था, आपको हाथ पैरों में कमज़ोरी, हड्डियों में दर्द, हड्डियों से कट कट का साउंड आना, जॉइंट्स में पेन होना, आपको इस तरह हाथों में पैरों में क्रैम्प्स का लगना, जैसे नसें चढ़ जाती हैं या हाथों में अकड़न देखने को मिलती है, तो ये कैल्शियम डेफिशिएंसी से आपको ये चीज़ देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट था जो आयरन डेफिशिएंसी। आयरन डेफिशिएंसी भी बी ट्वेल्व जैसा ही देखने को मिलता है दोस्तों। आपको सांस लेने में दिक्कत लगेगी, हाथ पैर बहुत ज़्यादा पीले दिखेंगे, आपको भूख सही से नहीं लगेगी, आपका वज़न कम होने लगेगा, आपको आप जो चलेंगे थोड़ा सा ही चलने के बाद आपको बहुत ज़्यादा थकान सी लगने लगेगी। तो इस तरह के लक्षण आपको आयरन डेफिशिएंसी में देखने को मिल सकते हैं। अब बात करते हैं मैग्नीशियम की। मैग्नीशियम डेफिशिएंसी में दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा कमज़ोरी लग सकती है, वॉमिटिंग सेंसेशन महसूस हो सकता है, लॉस ऑफ एपेटाइट यानी कि भूख कम लग सकती है। इस तरह के लक्षण अगर मिल रहे हैं तो आप अपना मैग्नीशियम चेकअप करा सकते हैं। पोटेशियम के बारे में बात कर लेते हैं। पोटेशियम की डेफिशिएंसी अगर आपके शरीर में बहुत लंबे समय से है तो आपको बहुत बार ऐसा है कि मसल वीकनेस देखने को मिल सकती है, इरेगुलर हार्ट रिदम मिल सकता है कि मतलब आपको लग रहा हो कभी अचानक से बहुत हार्ट पल्पिटेट करने लग गया, आपको साउंड सुनाई देने लग गया हो, तो इन सबसे भी आपको पता चलेगा कि शरीर में पोटेशियम डेफिशिएंसी हो रही है कि नहीं हो रही। दोस्तों अब बात करते हैं कि ये सारे विटामिन्स के और मिनरल के बारे में हमने जान लिया, लेकिन इनकी पूर्ति हम कैसे करें। दोस्तों बहुत ये जो विटामिन्स हैं या मिनरल्स हैं इनको हमें थ्रू वेजिटेबल्स, थ्रू फ्रूट्स और तमाम जो हमारे डाइटरी इंटेक्स हैं उनसे बढ़ाने की आवश्यकता होती है, लेकिन हमारा जो लाइफस्टाइल है या जो फूडिंग क्वालिटी है उनसे हमें ये सब पर्याप्त मात्रा में एक बार में नहीं मिल पाता जो हमारी डेली रूटीन में रिक्वायरमेंट होती है। इसके लिए हमें किसी ना किसी सप्लीमेंट पर आधारित होना पड़ता ही है, जिससे हमारे शरीर में जो नियमित रूप से इन विटामिन्स और मिनरल्स की आवश्यकता है वो पूर्ण की जा सके। इसके लिए मैं आपको दोस्तों जो न्यू हर्ब्स का ट्रू विटामिन, मैंने अपने बहुत सारे वीडियोस में इसके बारे में आप लोगों से चर्चा की है और इवन मैं अपने ऑनलाइन और क्लिनिक पेशेंट्स को भी रिकमेंड करती हूँ, क्योंकि ये एक बहुत ही अच्छा multivitamin है जिसमें आपको 12 ऐसे इंपॉर्टेंट हेल्दी विटामिन्स मिलते हैं, साथ ही 8 मिनरल्स मिल जाते हैं जो आपके प्रतिदिन की जो डेली रूटीन की विटामिन्स और मिनरल्स की आवश्यकताएं हैं उसको ये पूर्ण करता है। इसके साथ साथ दोस्तों ये विटामिन के फ्री है, तो ऐसे लोग जो हार्ट डिजीज़ से सफ़र हैं या कोई ब्लड थिनर मेडिकेशंस पर हैं वो लोग भी ले सकते हैं। इसमें आयोडीन पड़ा है तो होम मेकर्स ले सकती हैं, साथ में जिनको कोई आयोडीन डेफिशिएंसी बहुत लंबे समय से रही है तो वो लोग भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो एक बहुत ही अच्छा विटामिन है। इसके साथ साथ दोस्तों इसके अंदर कुछ ऐसी हर्ब्स भी पड़ी हैं, जैसे देखें यहाँ मेंशन है कि इसमें कोरियन हर्ब्स जिनसेंग पड़ी है, जिंको बिलोबा पड़ी है, साथ ही इसमें लिकोराइस जैसे इंपॉर्टेंट हर्ब्स पड़े हैं जो आपके शरीर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों ये आपके शरीर में आ, कोई भी हार्मफुल प्रोडक्ट्स नहीं डालती, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ मेंशन है कि इसमें कोई भी प्रिजर्वेटिव नहीं डाला गया है, कोई भी डोपिंग एजेंट्स नहीं यूज़ किए गए हैं। ये ग्लूटेन फ्री है, तो जिन लोगों को ग्लूटेन इंटॉलरेंस है वो लोग भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। F D A, F S S I, G M P and I S O, ये आप चारों देखें, इन सबसे ये सर्टिफाइड है। तो ये एक बहुत ही अच्छा और इम्पॉर्टेंट विटामिन है जिसमें आपको कोई भी टेंशन लेने जैसी आवश्यकता नहीं है कि इसको लेने के बाद आपके शरीर में कोई भी नुकसान हो सकता है। That is a very good and herbal multivitamin. अब इसको लेना कैसा है ये हम जान लेते हैं। आपको रोज़ बस इसकी एक टैबलेट खानी है, चाहे आप लंच के बाद ले सकते हैं या डिनर के बाद, जब भी आपके लिए पास कन्वीनियंट टाइम हो आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। रोज़ आपको बस एक टैबलेट खानी है। जितने भी विटामिन्स और मिनरल्स या हर्ब्स इन सब की आवश्यकता आपके शरीर में है वो इसको पूर्ण करने में सक्षम होती है।
परचेजिंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहाँ से इसको खरीद सकते हैं।
तो दोस्तों इसको आप ज़रूर ट्राई करें और आशा करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। मिलती हुई इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए thank you so much, stay safe and healthy.